तो गाइज हमारे पास एक बहुत कॉमन सा क्वेश्चन आ रहा है बार बार इंस्टाग्राम पे, वीडियोस के कमेंट सेक्शन में, लिंक्डइन पे कि सर क्या हमें स्प्रिंग सीखना ज़रूरी है spring boot सीखने के लिए? भाई हम एपीआईज बनाना चाह रहे हैं एंड एपीआईज बैकएंड की बनाना चाह रहे हैं spring boot की हेल्प से, तो क्या हमें वो लंबा सा लर्निंग कर्व फॉलो करना पड़ेगा? हमें वो सर्वलेट, जेएसपी, स्प्रिंग ये सब चीज़ सीखना ज़रूरी है spring boot को सीखने से पहले? तो आज इस वीडियो में मैं यही बात करने वाला करने वाला हूँ और पूरा क्लियर कट करने वाला हूँ कि क्या हमें स्प्रिंग सीखना चाहिए एंड टेक्निकली क्या ज़रूरी है स्प्रिंग सीखना। spring boot स्प्रिंग के बिना हम नहीं सीख सकते क्या है? इस सब ये सब हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, तो बने रहिए हमारे साथ और हम इस वीडियो में कंक्लूड करेंगे कि आपको क्या सीखना चाहिए। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको ये जानने से पहले कि हमें स्प्रिंग सीखना चाहिए कि नहीं spring boot सीखने से पहले, तो आपको क्या करना होगा, आपको ये पता होना चाहिए spring boot बेसिकली है क्या। अगर आपको spring boot समझ में आ गया तो आप हंड्रेड परसेंट समझ जाओगे कि हमें spring boot पहले सीखना चाहिए कि बाद में सीखना चाहिए, पहले स्प्रिंग सीखना चाहिए। तो अगर मैं बताऊं तो spring boot पहले, जैसा कि हमने पहले भी अपने वीडियोस में बता रखा है कि spring boot स्प्रिंग का ऑल्टरनेटिव नहीं है, स्प्रिंग को रिप्लेस करने नहीं आया था spring boot. ये चीज आपको क्लियर कट होनी चाहिए। तो spring boot है क्या सर? spring boot बेसिकली एक तरीका है जिसकी हेल्प से हम रैपिडली स्प्रिंग के Project को स्टार्ट कर सकते हैं। मतलब अगर हमें कोई Project स्टार्ट करना है तो वो मैनुअल कॉन्फ़िगरेशन ना करके हम लोग जल्दी से spring boot की हेल्प से स्प्रिंग के ही एप्लीकेशन को स्टार्ट शुरू को शुरुआत कर सकते हैं। spring boot हमें बहुत सारे बेनिफिट्स प्रोवाइड करता है ओवर स्प्रिंग, लेकिन एक्चुअली कॉन्सेप्ट वही है, है वही स्प्रिंग जो यहाँ पे spring boot में ही चलेगा, बट spring boot हमारी बहुत सारी हेल्प करने वाला है। आपको बहुत सारे काम नहीं करने पड़ेंगे, वो काम spring boot कर देगा। तो अगर मैं बोलूं तो Spring Boot is just a way of rapidly starting a project using Spring framework. It is not a replacement और alternative of Spring framework. तो ये कोई रिप्लेसमेंट और ऑल्टरनेटिव नहीं है स्प्रिंग का। इसका मतलब ये दोनों क्या एक दूसरे, मतलब ऐसा नहीं हो सकता कि भाई ऑल्टरनेटिव होता तब तो हम लोग चलो स्प्रिंग नहीं सीखते, spring boot सीख लेते, लेकिन ऑल्टरनेटिव नहीं है और ना ही ये रिप्लेस कर रहा है स्प्रिंग को। इसका मतलब स्प्रिंग आनी ही आनी चाहिए टेक्निकली अगर देखा जाए spring boot सीखने के लिए। लेकिन गाइज अगर आप spring boot डायरेक्ट सीखते हो विदाउट, विदाउट लर्निंग स्प्रिंग तो आपको बहुत सारे एडवांटेज मिलने वाले हैं। जैसे इट रिड्यूसेस लर्निंग कर्व, जो लर्निंग कर्व है वो रिड्यूस हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो guys it reduces learning curve. Spring Boot आपका बहुत सारा लर्निंग कर्व रिड्यूस कर देता है एंड कॉम्प्लेक्सिटी भी रिड्यूस हो जाती है। कॉम्प्लेक्सिटी का मतलब जो काम आप बहुत कॉम्प्लेक्स तरीके से स्प्रिंग में करोगे वो spring boot में बहुत आसानी से हो जाएगा। इससे क्या होगा, कब इससे क्या होगा भाई कि जो मैजिक है spring boot का, उस मैजिक के बारे में आपको चीजें पता चलेंगी एंड आपका जो इंटरेस्ट है वो बना रहेगा। मतलब जो ऑटो कॉन्फ़िगरेशन का मैजिक है उसकी हेल्प से जब चीजें काम होंगी तो रिजल्ट आपके सामने आएगा और आपका इंटरेस्ट बना रहेगा, आप बोर नहीं हो जाओगे। लेकिन ऐसा स्प्रिंग में हो सकता है कि भाई आप बहुत सारी चीजें वहां पे सीखने को पड़ रही हैं एंड रिजल्ट आपको बहुत ज्यादा कम मिल रहा है, काफी चीज सीखने के बाद, काफी मेहनत करने के बाद थोड़ा सा रिजल्ट मिल रहा है। वही चीज अगर आप spring boot में करते हो तो आपको बहुत सारा रिजल्ट मिल जाता है। तो इसका मतलब है कि spring boot अगर आप सीखते हो डायरेक्टली तो वहां पे थोड़ा बहुत बेनिफिट होने वाला है। लास्ट में यार इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जैसे मैंने बोला कि भाई एक फ़ायदा ये भी है कि आपका इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा बना रहेगा अगर आप चीज़ें बिल्ड करोगे बहुत मतलब आसानी से। ऑब्वियस बात है कि इंटरेस्ट नहीं रहेगा तो आप काम नहीं कर पाओगे। तो अगर आप यहाँ तक आए हो spring boot सीखने का सीखने का मन है तो इसका मतलब आपके अंदर इंटरेस्ट तो है, बट जब आप बहुत लेंदी प्रोसेस करोगे, टायरसम प्रोसेस करोगे, तो थोड़ा सा रहता है कि इंटरेस्ट आपका गायब हो सकता है। तो ये चीज spring boot की हेल्प से करोगे तो इंटरेस्ट बना रहेगा, डेवलपमेंट करने में मजा आएगा, काफी चीजें करनी होंगी। बट ये चीज भी हमें नहीं भूलना चाहिए कि spring boot जो है वो स्प्रिंग का ही मॉड्यूल है, ये कोई इसका ऑल्टरनेटिव या फिर रिप्लेसमेंट नहीं है। इसका मतलब स्प्रिंग के कॉन्फ़िगरेशंस जो होंगे या जो बेसिक बेसिक स्प्रिंग चल रहा होगा वो चीज इंपॉर्टेंट होगी। तो फाइनली मैं कंक्लूड करता हूं। तो गाइस अगर मैं कंक्लूड करूं कि आपको करना क्या चाहिए, तो आप दो केसेस यहाँ पे बन सकते हैं। मैं दो, दोनों केस यहाँ पे समझाना चाहूंगा कि ये दोनों केस क्या बन सकते हैं। केस वन, अगर मैं केस वन की बात करूं तो अगर आपके पास एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम है, that means you have enough time. अगर आपके पास इनफ टाइम है तो आपको जो मतलब जो लॉजिक कह रहा है, जो टेक्निकल लॉजिक कह रहा है, उसको फॉलो करना चाहिए। इसका मतलब आपको स्प्रिंग सीखना चाहिए, देन उसके बाद spring boot सीखना चाहिए, देन spring boot सीखना चाहिए। मतलब समझ गए, अगर आपके पास धैर्य है और टाइम है, धैर्य मतलब अगर आप बने रह सकते हो गेम में तो आप स्प्रिंग सीखो, उसके बाद spring boot सीखोगे। लेकिन अगर आप ये वाला पाथ फॉलो करते हो, केस वन अगर आप फॉलो कर लेते हो, इसका मतलब आपको चीजें आ जाएंगी समझ में, सब चीज जो बैकएंड में हो रहा है सब चीज समझ में आएंगी कि भैया spring boot जो कंट्रोलर हम बना रहे हैं spring boot में, वो स्प्रिंग एमवीसी से हम लोग ऐसे बनाते थे एंड ऐसे हम लोग कॉन्फ़िगरेशन करते थे, वही चीज यहाँ पे ऑटोमेटिक हो रही है। तो बाई चांस अगर आपको कुछ मतलब आ, मतलब आ, अगर आपको खोदना है जा करके तो आप खोद सकते हो, आपको चीजें पता होंगी। तो पहला केस यही बनता है कि अगर इफ यू हैव धैर्य, अगर आपके पास धैर्य है और समय है तो आप जो सीधा तरीका है वो फॉलो करो। इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन आप अच्छे से चीजों को समझ जाओगे एंड आपका जो कोर है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगा spring boot का। दूसरा केस आता है उनके लिए जो फ्रेशर हैं, या फ्रेशर तो मतलब फ्रेशर वाले पहले वाले केस में भी फ्रेशर होंगे, लेकिन दूसरा केस उन लोग का है जिसके पास कम टाइम है, लेस टाइम है, जिसके पास लेस टाइम है और वो spring boot से एपीआईज वगैरह बनाना चाह रहे हैं एंड spring boot मतलब सीखना चाहते हैं, टाइम कम है और जिसके पास धैर्य भी कम है। धैर्य मतलब मतलब वो ज्यादातर किसी टेक्नोलॉजी के साथ टिके नहीं रह सकते, उनको चाहिए वो सीख लें फटाक से, काम कर सकें फटाक से, मतलब उनको रिजल्ट जल्दी चाहिए। ज्यादा देर तक उस टेक्नोलॉजी के साथ रहेंगे तो हो सकता है कि इंटरेस्ट उनका चला जाए। अगर ऐसा आपका नेचर है, समय भी कम है, धैर्य भी कम है, देन आप स्टार्ट करो डायरेक्टली spring boot से।
डायरेक्टली spring boot. लेकिन spring boot को डायरेक्टली शुरुआत करने से पहले आपको कम से कम थोड़ा बहुत कोर स्प्रिंग का नॉलेज होना चाहिए, स्प्रिंग कोर का नॉलेज होना चाहिए। अब स्प्रिंग कोर में भी आपको basic what, uh, what is actual problem that Spring is trying to solve, ये चीज इस क्वेश्चन का आपको आंसर पता होना चाहिए कि स्प्रिंग बेसिकली क्या प्रॉब्लम सॉल्व कर रही है। Dependency injection, inversion of control, how Spring injects the dependencies, इन सब के बारे में, स्प्रिंग कोर के बारे में थोड़ा बहुत आपको नॉलेज लेना पड़ेगा। तो अगर आप केस टू में आ रहे हो तो आप बेसिक कोर स्प्रिंग पढ़ लो, स्प्रिंग डिपेंडेंसी, डिपेंडेंसी इंजेक्शन वगैरह पढ़ लो, ठीक है, ये सब चीज ऑटो वायरिंग वगैरह पढ़ लो, थोड़ा सा पढ़ लो, दो चार दिन टाइम आप दे दो, and then start with your Spring Boot. आप spring boot से स्टार्ट करो और प्रोजेक्ट बनाना स्टार्ट करो। नाउ जब आप प्रोजेक्ट्स बनाओगे या जो सीखोगे spring boot, तो वहां पे थोड़ी बहुत दिक्कत आएंगी क्योंकि आपने बीच में जंप मार दिया है। अब वहां पे दिक्कत आएंगे तो आपको करना क्या है, आपको दोबारा जाना है स्प्रिंग पे और जो जो दिक्कतें आएंगी उनको देखना है, पढ़ना है और सीखना है। क्योंकि हो सकता है आप यहाँ पे डायरेक्टली जेपीए यूज कर रहे हो spring boot में, तो आपको देखना पड़ेगा कि what is actually a JPA. आपने पढ़ा नहीं, आप डायरेक्टली यहाँ पे आ गए, आपने ओआरएम वगैरह नहीं सीखा है तो डायरेक्टली यहाँ पे आ गए, तो आपको ओआरएम फिर आपको सीखना पड़ेगा। तो आप शॉर्ट मतलब आप छलांग मार सकते हो, बट आपके पास छलांग मारने जब मारोगे तो सरवाइव करने की क्षमता होनी चाहिए। अगर आप सरवाइव नहीं कर पाओगे तो डूबने वाले चांसेस तो सेकंड केस में ज़्यादा हैं। बट मेरा मानना है कि भैया स्प्रिंग, spring boot ये सब चीज़ सीखोगे, बहुत ज़्यादा लर्निंग कर्व है, तो आप डायरेक्टली केस टू से भी स्टार्ट कर सकते हो। आप डायरेक्टली spring boot से शुरू करो, स्प्रिंग कोर की कुछ चीज़ें सीखो and directly Spring Boot start करो। कंप्लीट स्प्रिंग मत सीखो, डायरेक्टली spring boot स्टार्ट करो, जो दिक्कतें आए वहां पे जाके फिर आप पढ़ लो। तो ये दूसरा है उनके लिए जिसके पास लेस टाइम है वो डायरेक्टली स्प्रिंग कोर की कुछ चीजें, जैसे मैं यहाँ पे लिख दूं डिपेंडेंसी इंजेक्शन वगैरह के बारे में सीख लें एंड जो इंपॉर्टेंट टॉपिक से गूगल कर लें। अदरवाइज आप कहोगे तो मैं वीडियो बना दूंगा कि कितना स्प्रिंग सीखें spring boot को सीखने से पहले, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं बता दूंगा, उसको आप पढ़ लीजिएगा। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि भाई मैं ऐसे videos बनाऊं कि ना बनाऊं। एंड अगर आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम है एंड आप कंसिस्टेंट रह सकते हो, आपके पास धैर्य है, तो आप कंप्लीट स्प्रिंग सीखो। अब कंप्लीट स्प्रिंग में भी आप पूरा सब चीज़ ना सीखने, सीखने जाओ, लेकिन जो मॉड्यूल्स हैं उनके बारे में एटलीस्ट सीखो। जो कोर मॉड्यूल है, मॉड्यूल्स बहुत सारे हैं, अगर आपने आपको पता हो कोर, ठीक है, स्प्रिंग कोर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जन M B C, O R M, ऐसे करके JDBC, ऐसे करके बहुत सारे मॉड्यूल्स हैं, उनके बारे में आप सीखो एंड पढ़ो क्या होते हैं। तो दो केसेस बनाए, अब आपको कौन से केस को लेकर के चलना है आप डिसाइड करोगे। वीडियो ये वाली कैसे लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इस तरह की वीडियो मैं लाने वाला हूँ, जैसे बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि सर क्या जेएसपी सीखना जरूरी है spring boot से पहले, तो ये सब videos भी मैं आपके लिए वीडियो में, ये सभी videos भी मैं फ्यूचर में लाने वाला हूँ, तो सपोर्ट करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और जल्दी कुछ नया आने वाला है तो सपोर्ट जरूर करिए। चलिए बाय बाय।